हिंदी क्लब में आपका स्वागत है मैं रमेश सिर्वास्तो आप लोगों के सम्मक्ष एन्सी टी का एक सीटेट या टेट एकजाम में एपेरिंग होने की योगता को लेकर एक एस्परस्टिक करन लाया हूँ यह उन सभी अभ्यर्थियों के लिए बहुत बढ़ी खुसकबरी है जो टीचर्स ट्रेनिंग करने के लिए अपना नमांकन कराए हैं टीचर्ट ट्रेनिंग में B.A.D.L.A.D. में अपना एडिमिशन कराए हैं उनके लिए बहुत बढ़ी खुसकर भी है इस असपस्टी करण से असपस्ट हो गया है कि अब टीचर्ट ट्रेनिंग में एडिमिशन कराने के बाद वह अभ्यर्थी सीटेट या टेट के एकजाम में अपियर हो सकते हैं पहले भी एपेरिंग वाले सीटेट का एकजाम देते थे लेकिन फर्स्ट यर का एकजाम देने के बाद लेकिन अब वे सभी अभ्यर्थी सीटेट का एकजाम दे सकते हैं जो अपना एडिमिशन टीचर ट्रेनिंग में करा लिये हैं यह असपस्टी करन जो है NCTE ने सुप्रीम कोट के एक ओर्डर आने के बाद जारी किया है जो कि हाई कोट के एक आदेश को संसोजित करके आया है और NCTE ने अपने नियम में बदलाव किया है तो यहाँ उन सभी अभ्यरत्यों के लिए एक गुड़ न्यूज है जो टीचर्स ट्रेंडिंग के लिए एडमिशन करा लिये हैं अब वे भी जो है सीजट के एकजाम या टेट के एकजाम में अपेर हो सकते हैं बहुत बड़ी खुशकवरी है और यह सुप्रेम कोट जो है उसके आदेश के बाद से नियम में संसोजित किया है NCTE ने और वह क्लियर कर दिया है कि जो पर्शूइंग जो वार्ड है पर्शूइंग कि आप जो है उस कोर्स को कर रहे हैं तो पहले क्या होता था कि फश्ट एयर का एकजाम देने के बाद से आप एपेर होते थी सीटेट में लेकिन अब क्या है कि अगर आप सिर्फ एडमिशन ले लिये हैं तो आप अपेर हो सकते हैं, CETATE में. तो उन सभी अपेरतों के लिए बहुत बड़ी खुसकरी है, और इसमें इसने क्लिएर कर दिया है, कि यह जो औरडर है सुप्रीम कोट का, उसके अनुसार, जो योगिता है CETATE के लिए, वह ये है कि आप ट्रेनिंग के लिए, ट्रेनिंग में teachers training में आप जो है admission ले लिए हैं तो आप उसके योग हैं आप उसमें बैठ सकते हैं तो समय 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 से इसमें बदलाव होता रहता है NCTE के जो guidelines है जो उसके नियम है उसमें बदलाव करके ही उसने लेटर इसु किया है आज के date में आप देख सकते हैं कि उसने साफ साफ जो है subject में लिखा है कि clarification regarding agility of appearing in CTET तो clear है कि अगर आप admission ले लिए हैं तो आप CTET का एक्जाम दे सकते हैं इसी के साथ आज के इस वीडियो में बस